Module 71, Treatment of Conduct Disorder, Cognitive Behavior Therapy. Now we will discuss कि जो कंडक्ट डिसऑर्डर है उसको हम थ्रू कॉग्निशंस किस तरह uh, बच्चे की चेंज कर सकते हैं, क्योंकि जो कंडक्ट डिसऑर्डर है वो बहुत दफ़ा इसलिए एग्जिबिट होता है क्योंकि जो बच्चे का थॉट पैटर्न है वो डिस्टॉर्टेड होता है। उसके बहुत सारी ऐसी कॉग्निटिव एरर्स होती हैं जिसकी बेसिस के ऊपर वो बच्चा जो है वो अपना डिस्ट्रक्टिव बिहेवियर एग्जिबिट कर रहा होता है। तो जब भी हम सीबीटी की बात करते हैं तो हम सबसे पहले कॉग्निटिव रीस्ट्रक्चरिंग की बात करते हैं। हम इस चीज़ की बात करते हैं कि बच्चे का जो थॉट पैटर्न है उसको चेंज करने की ज़रूरत है, क्योंकि जैसे ही थॉट पैटर्न चेंज होगा तो बच्चे का बिहेवियर जो है वो चेंज हो जाएगा। जैसे हम बच्चे को एबीसी का चार्ट देते हैं और हमें पता है कि एबीसी के चार्ट में जो बी है that is the belief, that is the thought pattern, A is the activating event यानी जो भी सिचुएशन हुई, and C is the consequences, जो भी एग्रेसिव बिहेवियर उसने एग्जिबिट किया। तो बेसिकली जो उसका बिलीव है, जो उसका थॉट पैटर्न है, हमने उसके ऊपर वर्क करना है। और आम तौर पे ये देखा जाता है कि जो कॉग्निटिव डिस्टॉर्शंस हैं जो एक्सप्लेन की हैं बैक ने, they are various in number, लेकिन हम उनमें से चंद एक का जिक्र करेंगे जिसमें जो कि कंडक्ट डिसऑर्डर से रिलेटेड हैं। मिसाल के तौर पर ऐसे बच्चे जो हैं वो ब्लेमिंग अदर्स बहुत ज़्यादा करते हैं। They said that they that that is not happening because of themselves but because of other people. इसी तरह वो कहेंगे कि if I asked him to do that, that person should do that thing. तो उनकी लाइफ के अंदर ब्लेमिंग अदर, शुड और मस्ट जो हैं वो बहुत ज़्यादा प्रिवेल कर रहे होते हैं। और इन जो इस किस्म के थॉट्स होते हैं ये बेसिकली उनके लिए अनहेल्पफुल थॉट्स होते हैं। ये जो अनहेल्पफुल थॉट्स होते हैं ये उनके एग्रेसिव बिहेवियर को ट्रिगर करते हैं। इन्हीं अनहेल्पफुल थॉट्स को हमने हेल्पफुल थॉट्स के अंदर चेंज करना होता है। हमने उनको ये सिखाना होता है कि वो किस तरह ये अनहेल्पफुल थॉट्स जो हैं वो हेल्पफुल थॉट्स के अंदर चेंज कर सकते हैं। Say it is not necessary कि जो भी मैंने कहा है the other person should listen me, अगर ये चीज़ हुई है तो somewhere I am also responsible. तो जब इस किस्म के थॉट पैटर्न्स के साथ हम उनके अनहेल्पफुल थॉट्स को चेंज कराएंगे तो इट इज़ मोर लाइकली कि जो कॉन्सिक्वेंस है, जो एग्रेशन है वो लेस हो जाएगा। तो ये जो इस किस्म के चार्ट्स हैं ये हम बच्चे को देते हैं ताकि वो उसको प्रैक्टिस आउट करे और वो आइडेंटिफाई करे कि वो कौन से कॉग्निटिव एरर्स कर रहा है और उसके बाद उनको हेल्पफुल थॉट्स के थ्रू उनको चेंज करने की कोशिश करे। फिर हम बात करते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक की। जो प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक है वो क्यों इम्पॉर्टेंट है? वो इसलिए इम्पॉर्टेंट है।
क्योंकि यूजुअली ये बच्चे एंगर में या एग्रेशन में इसलिए आते हैं क्योंकि ये हर दफ़ा प्रॉब्लम को एक ही तरीके से सॉल्व करने की कोशिश कर रहे होते हैं। They don't know the different methods of doing problem solving. तो पुअर प्रॉब्लम सॉल्विंग की वजह से इन्हें यूजुअली जो है ये प्रॉब्लम uh, होता है। तो इसमें सबसे पहले हम उनको प्रॉब्लम सॉल्विंग करना सिखाते हैं। वो किस तरह करते हैं? सबसे पहले हम उन्हें कहते हैं कि आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, अपना प्रॉब्लम जो है उसको आइडेंटिफाई करें। आइडेंटिफाई ऑल पॉसिबल सोल्यूशन, यानी जो भी प्रॉब्लम है उसके जितने भी पॉसिबल सॉल्यूशंस हैं उन सबको राइट डाउन करें और उसके बाद एक एक जो उसने सोल्यूशन ढूंढा है उनका प्रो लिखे और उसका कॉन लिखे, यानी उसका फ़ायदा क्या है और उसका नुकसान क्या है। जब वो एक एक जितनी भी ऑप्शंस उसने लिखी होगी उसको प्रो एंड कॉन्स देखेगा तो ऐसी सोल्यूशन जिसके प्रो ज़्यादा होंगे, यानी जिसके फ़ायदे ज़्यादा होंगे, जिसके बेनिफिट ज़्यादा होंगे, वो उसे एज अ सोल्यूशन जो है वो सेलेक्ट करेगा। फिर हम उसे कहेंगे कि you need to be plan it out, यानी आपने उसको किस तरह करना है। Then the child will able to do that thing, यानी उसको एक्शन में किस तरह लेकर आएगा। पहले वो मेंटली प्लानिंग करेगा, फिर वो उसको डू करने की कोशिश करेगा, एक्शन प्लान करने की कोशिश करेगा और फिर जिस वक्त वो एक्शन कर लेगा तो उसके बाद वो आकर उसको रिव्यू करेगा कि whether that is helpful or not। ठीक है, तो इस तरह हम बच्चे को प्रॉब्लम सॉल्विंग सिखाते हैं। इसकी मदद से फ़ायदा ये होता है कि अगर नेक्स्ट टाइम वो कभी कोई प्रॉब्लम फेस करता है तो वो उससे वायलेंटली हैंडल करने की बजाय different methods of dealing the situation जो है सोचता है और फिर उसमें से बेस्ट सोल्यूशन को निकाल कर उस सिचुएशन को हैंडल करने की कोशिश करता है। Thank you.